तो मैं हूँ भारती और आज आप लोग के लिए लेकर आई हूँ कहानी माफियाज रिवेंच का एपिसोड नमबर 26 तो चलिए ज़ादा बाते ना करते हुए हम कहानी के अगले भाग की तरफ बढ़ते हैं ट्विंकल अगस्ते की कोद में बैठी थी तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो ना सबसे ज़ादा मेरी लाइफ में तुम पापा और जानू ही तो हैं ये जानू कौन है तुम्हारी कोई फ्रेंड है अरे जानू मैंने उसके बारे में नहीं बताया चलो मेरे साथ तब ही होती है जानू और अगस्ते की पहली मुलाकात जहां ट्विंकल अगस्ते का हाथ पकड़ कर आ रही थी जिससे जानू भौकने लगा और वहीं ट्विंकल भाग के जानू के पास गई और जानू उसका चहरा चाटने लगा जिससे अगस्ते की मुठ्या भिच गई उसने जानू को बहुत तेज उठाया और ट्विंकल से दूर कर दिया और अपनी बाहों में भर कर कहा How dare he touch you मेरी ट्विंकल को छुआ है उसने ये देखकर जानू भौकने लगा और अगस्ते को काटने को हुआ तो अगस्ते उसे मारने के लिए हाथ उठाने ही वाला था कि ट्विंकल चिलाई अगस्ते ये सुनकर अगस्ते है हरान हो गया जोकि ट्विंकल हमेशा उसे गोलगपू ही कहती थी अगस्ते शौक्ठ होकर कहता है तुम इसके लिए मुझे छोड़ोगी मुझे वो रोने जैसा मुझ बनाते हुए बोलता है ट्विंकल जानू को पुछकारते हुए सौरी गोलगपू पर जानू की बात आते ही मैं इमोशनल हो जाती हूँ ये मुझे बहुत अच्छा लगता है प्लीज इसे कभी चोट मत पहुचाना अगस्त्य ने तभी डिसाइट कर लिया था इस जानू की वो बट लगाएगा जब भी अगस्त्य ट्विंकल से मिलने आता जानू बीच में आ जाता एक दिन अगस्तिय ने उसे किड्नैप करवा कर दूर भिजवा दिया फिर खुद ही उसे ढूनने का नाटक किया ट्विंकल का रोते रोते बुरा हाल हो गया था तो अगस्तिय ने उसे प्यार से धीरे धीरे टाइम के साथ जानू को भुलवा दिया अब एक बार फिर दोनों का आमना सामना हुआ था अगस्तिय जानू को देखकर स्माइल करते हुए अरे जानू चलो अच्छा हुआ अब तुम्हें धंक से ठिकाने लगाऊंगा ये सुनकर ट्विंकल कहती है क्या अरे मतलब ये आज से इसका भी ठिकाना होगा ना ट्विंकल अगस्तिय को गले लगा कर ओ आई लव यू अगस्तिय का दिल ही रुख गया कितने दिनों बार ट्विंकल ने उसे गले लगाया था अगस्तिय ने जट से उसके होटों के पास अपने होट बढ़ाने लगा और ट्विंकल की कमर को सहलाने लगा ट्विंकल ने आखे बंद कर ली, दोनों करीब बढ़ने ही वाले थे, अगस्तिय तू पूरा बैचेन हो रहा था, तभी जानू ने ट्विंकल की साड़ी को खीचा, त्विंकल ने अगस्तिय को हलका धका दिया, और जानू को गोद में उठा कर, अरे क्या हुआ, भूख लगी है, चलो खाना खात मुझे प्यार करेगी, वो सर्फ मेरी है और मेरी ही रहेगी, उसमें क्या है इसा, जो मुझे में नहीं है, इस पार तो इस कुत्ते को मैं लंडन भीजवा दूँगा सिधा, ना रहेगा जानू, ना दूर जाएगी मेरी जानू, वो प्लैन बनाने लगा, वहीं दूसरी तर सोना भी कहती है, हाँ भाबी, ये सुनकर ट्विंकल कहती है, है न, ये कहकर वो जानू को कुछ कारने लगती है, अगस्तिया ने अपनी मुठियां भीच ली, वो बहुत गुस्ते में था, पर शुप चाप, सब देखता रहा, आखिर प्लैन तो बना ही लिया था उसने, वह प्रेम को एक इंपॉर्टेंट कॉल आता है, और वो बाहर जाकर अपना फोन उठाते हुए कहता है, यार इस टाइम फोन मत क्या करो, भर पर सब होते हैं, प्रीस अंडरस्टाइंड, क्यों पीछे पड़ी हो मेरे, मैं फोन रख रहा हूं, ये कहकर वो गुस्ते में फोन र पर ट्विंकल तो जैसे अगस्ते को भूल ही गई थी, वो जब भी ट्विंकल से कुछ कहता, जानू बीच में आ जाता, वो ट्विंकल को छूता, तो जानू भौकता, अगस्ते मन में कहता है, अपने दिन गिन ले जानू, मेरी ट्विंकल की बाहों में जतना आराम करना है क पर उसके दिमाग में तो जानू ही चाया था तो आपको कहानी के अगले भाग में ही पता चलेगा तो जब तक नेक्स एपिसोड आता है तब तक के लिए बाइ एंड टेक केर